गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी नमस्कार, जय हिंद। बच्चों, आप लोग कैसे हो? आप लोग अच्छे होंगे? निसंदेह मुझे विश्वास है आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आज एक पर्व भी है, फेस्टिवल भी है, और मैं सोचा था कि हो सकता है कि आज हम लोग का अध्ययन बंद हो, कोचिंग बंद रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आज करवा चौथ का त्योहार भी है और मुझे लगता था कि हो सकता है आज बंद रहेगा, लेकिन बंद नहीं रहे। और दूसरी बात कि आज का दिन इसलिए भी खास होगा क्योंकि आज इस धरती पर सबसे मजबूत देश अमेरिका में इस समय राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा है और आज पता चलेगा कि इस धरती का सबसे शक्तिशाली आदमी कौन बनेगा, क्योंकि आज भी अमेरिका का जो राष्ट्रपति होता है वह दुनिया के सबसे शक्तिशाली राष्ट्रपति होता है। तो देखिए, ट्रंप जीतते हैं कि बाइडेन जीतते हैं, ठीक है, बहुत कांटे की टक्कर चल रही है। अभी मैं टीवी देख रहा था, ठीक है, ओके बच्चों, तो आइए हम लोग फिर एक बार क्लास को हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। और आज का टॉपिक होगा, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा, बंगाल में व्यापार से साम्राज्य तक, बंगाल में व्यापार से साम्राज्य तक, ठीक है। कुछ बच्चे हैं जिनका मैं आंसर जो है नहीं देख रहा हूं, जैसे पुष्पा रानी, पुष्पा रानी अभी आपने ज्वाइन किया है, पूजा आपने अभी ज्वाइन किया है, सुनील कुमार, ये कुछ ऐसे बच्चे हैं जो अभी आंसर नहीं लिख रहे हैं और ये उनके लिए घातक साबित हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये मौका बार-बार नहीं मिलता है। ध्यान दीजिएगा, ये मौका इसलिए नहीं मिलता है कि आपके साथ पढ़ाने वाला भी है और लगातार वो प्रश्न भी दे रहा है। यानी यदि कहीं आप गलती करते हैं तो गलती बताने वाला आदमी भी आपके साथ ही चल रहा है। ये सबसे बेहतर अवसर माना जाता है। बाद में क्या होता है कि जब कोर्स खत्म हो जाएगा और आप चले जाएँगे, हम भी चले जाएँगे, तो फिर आप टेस्ट सीरीज देंगे या अपने घर पर राइटिंग करेंगे, तो उस वक्त आपके पास कोई नहीं होगा बताने के लिए कि आपने कहाँ गलती किया है, गलती क्या है, उसको कैसे लिखा जाएगा। और अभी संभव है, अभी हम उसे संभव बना सकते हैं। तो मेरा कहना है बच्चों कि ऐसे बच्चे जो अभी तक आंसर नहीं लिख रहे हैं, they should write their answer from today itself. आज से ही उनको अपना आंसर लिखना चाहिए। ठीक है, बोर्ड पर जो लिखा है आपको दिखाई दे रहा है प्रॉपरली, और मेरी आवाज आप तक आ रही है? Can you listen me number one? Can you see my writing on the wall? Okay, ठीक है, ओके, ठीक है। पवन, पवन ने हमसे क्वेश्चन किया था, व्हाट्सएप पर किया था, जिसका उत्तर मैंने आज दिया है। उनका प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है कि ये बताइए सर कि जो एंग्लो फ्रेंच वार था, ये तो जमीन पर लड़ा गया, स्थलीय वार था, तो उस वॉर में नौसेना की क्या भूमिका थी? उस वॉर में नौसेना की क्या भूमिका थी? नेवी की क्या भूमिका थी? और पवन को हमने आंसर लिखकर भेज दिया है। उसमें हमने लिखा है कि यद्यपि एंग्लो फ्रेंच वॉर एक स्थलीय वॉर था, स्थलीय युद्ध था, लेकिन उसमें नौसेना की भूमिका यह थी कि ब्रिटिश जो कंपनी है उसके पास जो नौसेना है वो काफी मजबूत है, और जिसके कारण जो कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन संचार, वह उसके लिए खुला हुआ है। यानी यदि उसको आदमी की आवश्यकता है, मेन एंड मटीरियल्स और संसाधन, यानी आदमी और संसाधन दोनों की जरूरत है, तो उसके लिए पूरा समुद्र खुला हुआ है। वह चाहेगी यूरोप से मंगा सकती है, वो चाहेगी तो कलकत्ता से मंगा सकती है, वो चाहेगी तो बॉम्बे से मंगा सकती है। यही सबसे बड़ा फायदा है कि जो कम्युनिकेशन है वो खुला हुआ था। और ध्यान रखना बच्चों, वार के लिए जरूरी होता है कि आपका जो चैनल ऑफ कम्युनिकेशन है वह खुला होना चाहिए, कि जब सेना की जरूरत पड़े तो सेना आप मंगा सकते हैं, और शत्रु देश क्या करता है कि सबसे पहले आपके सप्लाई लाइन को काट देता है, सप्लाई लाइन को काट देता है। सप्लाई बंद हो गया। जब सप्लाई बंद हो गया तो आपके पास कोई नया हथियार नहीं आएगा, कोई नया आदमी नहीं आएगा और सेना को खाने के लिए सामान नहीं आएगा, तो वैसे ही आप हार जाएँगे। ये चीज है। ठीक है बच्चों, तो आइए हम आज एक नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं और उस टॉपिक का नाम है बंगाल में व्यापार से साम्राज्य तक। बंगाल में व्यापार से साम्राज्य तक। It means from trade to imperialism, from trade to empire, व्यापार से साम्राज्य तक। और इस यात्रा में दो खास घटनाएँ हमारे पास है। इस पूरे यात्रा में दो ऐसी घटनाएँ हैं जिन्होंने हिंदुस्तान में ब्रिटिश कंपनी के भाग्य को बदल दिया और ब्रिटिश कंपनी ने हमारे भाग्य को बदल दिया। ये देखिए, इन दोनों वॉर ने ब्रिटिश कंपनी को क्या एक व्यापारी कंपनी से एक एम्पायर बना दिया, साम्राज्य बना दिया, और ब्रिटिश कंपनी ने हमें अपना गुलाम बना दिया। इस कहानी को आज हम लोग चर्चा का विषय बनाएँगे। और बच्चों ध्यान रखना, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे पास पिछले साल के सवाल पड़े हुए हैं, मेरे पास पिछले साल के क्वेश्चन पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। इसमें आप देखोगे इस टॉपिक से कुल नौ प्रश्न पूछे गए हैं, नाइन। यूपीएससी में, यूपीएससी में नौ प्रश्न पूछे गए। और उसके बाद यूपीपीसीएस, बीपीएससी, जेपीएससी, इन परीक्षाओं में भी इससे कई सवाल पूछे गए हैं। तो ये टॉपिक हमारे लिए दवाई है। हमारे लिए क्या है? कोविड नाइनटीन में दवाई है। जो कोविड नाइनटीन चल रहा है उसके लिए ये दवाई है, ये टॉपिक। और इसलिए कान खोल करके, दिमाग खोल करके, आँखें खोल करके इसको पढ़ना होगा, तभी जाकर के काम हो पाएगा। ध्यान देना, ठीक है बच्चों। तो आज हमने सोचा है कि सबसे पहले आपके सामने इस टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चंस आए हैं हम वो बताएँगे आप। सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रश्नावली बताएँगे। प्रश्नावली यानी इस टॉपिक से क्या-क्या सवाल आए हैं। नंबर वन, पहला, रोहित जल्दी से ज्वाइन करो, जल्दी से, ठीक है। टीचर लेट नहीं करता है, बच्चे लेट कर देते हैं। प्रश्नावली पर हम चर्चा करेंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे, टॉपिक को बेहतर ढंग से, बेहतर ढंग से हम रखेंगे, टॉपिक को बेहतर ढंग से रखेंगे। दो काम हम करेंगे, सबसे पहले प्रश्नावली और उसके बाद इस टॉपिक को बिल्कुल सिंपल वे में धीरे-धीरे इसके पूरे तार को अलग-अलग कर देंगे, ताकि जितना सवाल हम लिखेंगे उन सारे सवालों का उत्तर अभी मिल जाएगा, कल नहीं अभी मिल जाएगा। और जो सवाल हो सकता है बाद में बनाए जाएँगे उनका उत्तर भी अभी मिल जाएगा। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि मैंने शुरू में आपको बताया था कि हम लोग का जो कार्य होगा वह दो स्तर का होगा, दो स्तर का होगा। पहला क्या होगा कि हम लोग जो भी टॉपिक पढ़ेंगे उस टॉपिक को बिल्कुल स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे। उस पूरे कहानी को हम आपके सामने ऐसे रखेंगे जैसे कोई फिल्म होता है, मैंने बताया था। और दूसरा, उस टॉपिक से क्या-क्या सवाल पूछे गए हैं और क्या-क्या नहीं पूछे गए हैं जो पूछे जा सकते हैं, उन दोनों को उसी समय रख देंगे। इसका फायदा क्या होगा? इसका फायदा होगा कि कहानी तो आपको समझ में आ ही जाएगी, लेकिन उस कहानी से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी आपके सामने उसी वक्त स्पष्ट हो जाए। इसका लाभ ये होगा कि बाद में आपको अलग से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
पैसा भी बचेगा, समय बचेगा, दोनों बचेगा। अभी आप नहीं लिखेंगे तो बाद में टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना पड़ेगा, और जब टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना पड़ेगा तो धन का खर्च भी होगा, समय का खर्च भी होगा, और इसके बाद उसका फायदा भी नहीं मिलेगा। कारण कि अभी आप लिखोगे तो अभी आप पढ़ रहे हो, उस टॉपिक को पढ़ रहे हो, लिख रहे हो। जब बाद में लिखोगे तो ये बहुत कुछ भूल जाएगा, और जो लिखोगे वो सही नहीं लिखोगे। इसलिए अभी से दो काम करना है। नंबर वन, टॉपिक को बेहतर ढंग से समझना है, टॉपिक को बेहतर ढंग से समझना है, नंबर वन काम। और नंबर टू काम, राइटिंग स्किल को डेवलप करना है, राइटिंग स्किल को डेवलप करना है, लेखन शैली को डेवलप करना है। और तभी जाकर के बच्चों ध्यान रखना, 280 प्लस का सपना देख सकते हो, 280 प्लस आउट ऑफ 500। इसका सपना तब साकार होगा जब ये दोनों काम करोगे, नहीं तो होगा नहीं, अधूरा रह जाएगा। तो आइए सबसे पहले हम आज आपके सामने इस टॉपिक से क्या-क्या सवाल आए हैं उनको हम आपके सामने रखते हैं। आराम से लिखिएगा, एक भी सवाल मिस नहीं होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट राइटिंग। ये टॉपिक का नाम रहेगा, यही टॉपिक का नाम रहेगा, लिखिए। पहला सवाल, पहला क्वेश्चन, पलासी का युद्ध, पलासी का युद्ध एक षड्यंत्र था, एक षड्यंत्र था, एक षड्यंत्र था। कमेंट कीजिए, पलासी का युद्ध एक षड्यंत्र था, पहला। दूसरा क्वेश्चन, 23 जून 1757 को, को भारत में मध्यकाल का अंत, मध्यकाल का अंत तथा आधुनिक काल की शुरुआत हुई। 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 दूसरा question number three number three Plassey का युद्ध। का युद्ध। उसके बाद घटने वाली, उसके बाद घटने वाली घटनाओं के लिए महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण था। पलासी का युद्ध उसके बाद घटने वाली घटनाओं के लिए महत्वपूर्ण था। चौथा प्रश्न, पलासी के युद्ध ने, पलासी के युद्ध ने भारत में एक व्यापारिक कंपनी को कंपनी को कंपनी को भारत का स्वामी, भारत का स्वामी बनने के मार्ग पर, बनने के मार्ग पर खड़ा कर दिया। बनने के मार्ग पर खड़ा कर दिया, खड़ा कर दिया, खड़ा कर दिया। चार सवाल हो गए। पलासी के युद्ध ने भारत में एक व्यापारिक कंपनी को भारत का स्वामी बनने के मार्ग पर खड़ा कर दिया। चार क्वेश्चन हो गए। आपने लिख लिया इसे, तो मैं इसे मिटा दूँ।
ठीक है। जुबैर साहब, मोहम्मद जुबैर, खातून, आप लोग लिख लिए। नेहा वर्मा, पुष्पा रानी, पूजा, सुनील कुमार, जुबैर खान, वेरी नाइस, ठीक है। प्रदीप कुमार, सभी बच्चे लिख लिए। बाजुरा, नीतीश पाठक, बाजुरा, हम बाजुरा बोलेंगे, मैं नाम भूल गया था बेटे, ठीक है। तो चलिए हम इसको मिटा देते हैं। देखिए बाजुरा, ध्यान रखना बेटे, ये बहुत बढ़िया काम हम लोग कर रहे हैं, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, समझ लो, इससे बढ़िया कुछ नहीं होगा। मैं बता दूं आपको कि यदि आपसे कोई कहे कि ये बताओ कि पढ़ना है कि ये पूछना है कि कैसा प्रश्न आएगा, उसका उत्तर कैसा होगा, दोनों में देखोगे ना तराजू पर, तो इसका पलड़ा जो है भारी हो जाएगा, इसका पलड़ा भारी हो जाएगा। ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अरे भाई सोचो कि ज्ञान किसके पास नहीं है। आप लोग भले हमसे पढ़ रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने नहीं पढ़ा है। और जो परीक्षा में फेल होते हैं ना बच्चे, वो भी ऐसा नहीं है कि वो बच्चे खराब होते हैं, वो बच्चे भी अच्छा होते हैं, लेकिन अब पास करने का कुछ तकनीकी अलग होता है। और मेरा अपना अनुभव कहता है पंद्रह सालों में जो हमने अनुभव लिया है कि मोनी सैनी, जल्दी ज्वाइन करो भाई, अभी तुम आ रही हो, ठीक है। देखिए, और मेरा अनुभव कहता है कि यदि हम केवल और केवल प्रश्नों को लिखें तो हम परीक्षा पास कर जाएंगे। नॉलेज थोड़ा सा हो, बस हमें पता हो कि प्रश्न का उत्तर कैसे लिखा जाता है, हम पास कर जाएंगे। और ऐसे तमाम बच्चे पास किए हैं जो आए, पहले इंजीनियर थे भाई, वो पहले इंजीनियर थे, वो आए, एक साल मेहनत किया, पता लगा रैंक लग गया। अब बाद में पता चला कि उसने क्या किया, तो उसने कहा कि भैया हमने कुछ नहीं किया, हमने कुछ बेसिक किताबों को पढ़ लिया और पिछले साल के जितना प्रश्न आए थे सबको हमने हल किया, हल किया, हल किया, सालों भर मैंने यही किया और मैं पास कर गया। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं सालों भर पढ़ते हैं, लिखते नहीं है, वो कभी पास नहीं करते। तो इसलिए अपने समय को दो भागों में बांट लो, मेरा मानो तो। देखो, विश्वास तो करना होगा, हम आपका दुश्मन नहीं है, आपके मित्र हैं, आपके अग्रज हैं। और इसलिए मैं, मैं आपसे सलाह देता हूं कि अपने समय को बांट लो।
ये 60 परसेंट समय लिखने के लिए, राइटिंग डब्ल्यू के लिए, 60 परसेंट समय डब्ल्यू यानी राइटिंग के लिए, और 40 परसेंट आर मतलब रीडिंग के लिए। इस रेशियो को बस अपने यहाँ सेट कर लो। 40 परसेंट लिखने के लिए और 60 परसेंट, सॉरी, 60 परसेंट लिखने के लिए और 40 परसेंट पढ़ने के लिए पास कर जाओगे, 100 परसेंट पास कर जाओगे। बस इसी सूत्र को अपने अध्ययन में जोड़ लो बस, और कुछ नहीं करना है। तो चलिए हम अगला प्रश्न लेते हैं। पांचवा प्रश्न है कि पलासी के युद्ध में, पलासी के युद्ध में, युद्ध में बंगाल के धनी व्यापारियों ने, पलासी के युद्ध में बंगाल के धनी व्यापारियों ने तथा मीरजाफर ने बंगाल के नवाब को, बंगाल के नवाब को, को एक व्यापारिक कंपनी के हाथों बेच दिया, कंपनी के हाथों बेच दिया, बेच दिया। ये देखो सवाल कितना बेहतर सवाल है। ये एक कथन है, स्टेटमेंट है, और इसे कहा है, उसका नाम है के एम पनिकर, के एम पनिकर, के एम पनिकर। ये बहुत बड़े इतिहासकार हैं।
ये बहुत बड़े इतिहासकार हैं जिनका नाम है के एम पनिकर। के एम पनिकर। इनका कथन है, पलासी के युद्ध में बंगाल के धनी व्यापारियों ने तथा मिर्जाफर ने बंगाल के नवाब को एक व्यापारी कंपनी के हाथों में बेच दिया। ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल, क्या आप मानते हैं, छठा सवाल, क्या आप मानते हैं कि पलासी का युद्ध, पलासी का युद्ध ब्रिटिश कंपनी की, ब्रिटिश कंपनी की, कंपनी की भारत में साम्राज्यवादी, साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा के दिशा में, दिशा में एक सफल प्रयोग था, एक सफल प्रयोग था, एक सफल प्रयोग था, एक सफल प्रयोग था। क्या आप मानते हैं कि, क्या आप मानते हैं कि पलासी का युद्ध ब्रिटिश कंपनी की भारत में साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा के दिशा में एक सफल प्रयोग था, एक सफल प्रयोग था, एक सफल प्रयोग था। छह क्वेश्चन हो गए। सातवां, सातवां लेते हैं, सेवेंथ, सातवां क्वेश्चन, बंगाल के धन ने, बंगाल के धन ने ब्रिटिश कंपनी के लिए, ब्रिटिश कंपनी के लिए के लिए दक्कन तथा उत्तरी भारत, दक्कन तथा उत्तरी भारत का, उत्तरी भारत का दरवाजा खोल दिया, दरवाजा खोल दिया, दरवाजा खोल दिया, दरवाजा खोल दिया। देखिए बच्चों, याद रखो, दक्कन मैंने लिखा है, दक्कन। बंगाल के धन ने ब्रिटिश कंपनी के लिए दक्कन तथा उत्तरी भारत का दरवाजा खोल दिया। यहां दक्कन का मतलब हुआ बच्चों एंग्लो फ्रेंच वॉर। दक्कन का मतलब हुआ नीतीश एंग्लो फ्रेंच वॉर, यानी वांडीवाश का वॉर, जिसमें ब्रिटिश कंपनी ने फ्रेंच कंपनी को रौंद दिया, उसको बुरी तरह से परास्त कर दिया। अगला मेरा सवाल नंबर आठ, ये सात हो गया, नंबर आठ, नंबर आठ सवाल, there was, there was never, there was never a war in India in which, in which the results were, the results were so vast, so vast, so immediate, so immediate and so permanent, so permanent. क्या स्टेटमेंट है ये, कितना बेहतर स्टेटमेंट है। ये कहता है एक प्रसिद्ध ब्रिटिश हिस्टोरियन जिसका नाम है मालेशन, जिसका नाम है मॉलेशन, जिसका नाम है मॉलेशन, जिसका नाम है मॉलेशन, ठीक है ना। ये उसका कथन है। देखिए कितना बेहतर कथन है, ये कभी आ सकता है, बहुत ये प्रसिद्ध हिस्टोरियन है। देखिए क्या बोलता है, there was never a war in India, Bharat में कभी ऐसा वार नहीं हुआ था। इसका हिंदी, भारत में ऐसा कभी वार नहीं हुआ था, इन विच, जिसमें रिजल्ट्स यानी परिणाम, वेयर थे, सो वास्ट इतना व्यापक, इतना बृहद। इसका हिंदी क्या होगा? बृहद, बृहद, जिसमें परिणाम इतना बृहद, सो इमीडिएट प्रियंका, इतना शीघ्र, इतना शीघ्र, सो इमीडिएट इतना शीघ्र, सो परमानेंट इतना स्थायी, इतना स्थायी। मुझे उम्मीद है आप लिख लिए होंगे। भारत में ऐसा कभी वार नहीं हुआ था जिसमें परिणाम इतना बृहद, इतना शीघ्र, इतना स्थायी था। कमेंट कीजिए, लिखिए। आपने लिख लिया, इसे मिटा दे, इसे मिटा दे, ठीक है, घबराइए नहीं। और केवल दो प्रश्न देंगे, केवल दो प्रश्न। अच्छा, हिंदी में बोल दें एक बार, लिख लो बच्चों, हिंदी में एक बार बोल देते हैं, लिख लो। भारत में, भारत में, भारत में कभी ऐसा युद्ध नहीं हुआ था, नहीं हुआ था, नहीं हुआ था, जिसमें परिणाम इतना बृहद, इतना बृहद, इतना शीघ्र, इतना शीघ्र तथा इतना अस्थाई था, तथा इतना अस्थाई था, तथा इतना अस्थाई था। उसका हिंदी है बच्चों, लिख लो, उसका हिंदी है, ठीक है, हो गया। अब और दो प्रश्न देते हैं, केवल दो प्रश्न, घबराइए नहीं आप। देखिए इससे आपको फायदा है, इसमें मेरा नुकसान है। <laughs> ध्यान दीजिए, इसमें मेरा नुकसान है, आपको फायदा है। मेरा नुकसान है, आपको फायदा है। कैसे? क्योंकि हम लोग को समय मिलता है, हम लोग को एक समय दिया जाता है मैनेजमेंट के द्वारा कि इतना समय में आपको इस सेगमेंट को खत्म करना है। तो मेरा नुकसान हो रहा है समय का, लेकिन आपको फायदा हो रहा है, ठीक है। लेकिन फिर भी चलिए हम उसको मेंटेन कर लेंगे, क्योंकि मुझे पता है कैसे मेंटेन करना है। और थोड़ा हम नुकसान सह लेंगे, लेकिन आपके लिए हम आप जो है नुकसान सह सकते हैं, क्योंकि आपका भविष्य है, ठीक है। तो आप लिखिए नाइन्थ, प्रश्न संख्या नौ, नौ, नाइन्थ, अंग्रेजी में है ये। It was a treason, it was a treason which made, which made Lord Clive victorious, victorious. It was a treason. इसका हिंदी हुआ, यह देशद्रोह था, यह देशद्रोह था। देखो ट्रीजन का मतलब होता है, ट्रीजन का मतलब होता है देशद्रोह। यह देशद्रोह था जिसने लॉर्ड क्लाइव को, लॉर्ड क्लाइव को विजेता बना दिया, विजेता बना दिया, विजेता बना दिया।
पूरे नौ क्वेश्चन हो गए। अब लास्ट नंबर टेंथ, दसवां क्वेश्चन, प्रश्न, प्रश्न संख्या दस, क्वेश्चन नंबर टेन, ये लास्ट होगा, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे। लिखिए, the battle of Plassey, the battle of Plassey was, was an important, an important event in the chains of development, in the chains of development which made, which made English company, English company the master of India, the master of India, the master of India. ये हम लोग का लास्ट क्वेश्चन है, नंबर टेन, पढ़िए इसको। The battle of Plassey was an important event in the chains of development which made English company the master of India. इसका हिंदी हुआ, हिंदी नोट कर लीजिए। पलासी की लड़ाई, पलासी की लड़ाई घटित होने वाली घटनाओं में, पलासी की लड़ाई घटनाक्रम में, पलासी की लड़ाई घटनाक्रम में एक महत्वपूर्ण, एक महत्वपूर्ण घटना थी। पलासी की लड़ाई घटनाक्रम में एक महत्वपूर्ण घटना थी जिसने एक अंग्रेजी कंपनी को, जिसने एक अंग्रेजी कंपनी को भारत का स्वामी बना दिया, जिसने एक अंग्रेजी कंपनी को भारत का स्वामी बना दिया।
जिसने एक अंग्रेजी कंपनी को भारत का स्वामी बना दिया, भारत का स्वामी बना दिया। पूरा जो है आपके पास दस क्वेश्चंस आ गए, ठीक है। आपके पास पूरा कितना प्रश्न हो गए? दस, यानी दस हमने दिया। और इसके बाद जो पहले के प्रश्न आए हैं उसमें से पूरा आपको मिल जाएगा कितना? नौ यूपीएससी का, उन्नीस हो गया, दस और नौ उन्नीस, नाइनटीन हो गया। और इसके बाद छह और है यूपीपीसीएस का सवाल छह, तो उन्नीस और छह पच्चीस हो गया। और छह सवाल बीपीएससी का है, बीपीएससी का, तो पच्चीस और छह इकतीस हो गया। यानी केवल एक चैप्टर से आपके पास कितने क्वेश्चन हो गए? थर्टी वन। केवल एक चैप्टर से आपके पास प्रश्नों की संख्या कुल कितना हो गया? थर्टी वन। कितना लिखोगे भाई, थक जाओगे। अब सोचो कि जो बच्चा मेहनत करके एक टॉपिक से थर्टी वन जो है क्वेश्चन लिख लेता है, यार उसको कौन रोक सकता है परीक्षा पास करने? बताओ। जो एक एक चैप्टर से इकतीस बत्तीस सवाल लिखता है घर पर, उसको कौन रोक सकता है? और सीधी सी बात है कि कौन लिखेगा इकतीस या बत्तीस सवाल, कौन लिखेगा? जिसको आएगा वही लिखेगा ना, जिसको आएगा वही लिखेगा ना, जिसको आएगा ही नहीं वो कहां से लिखेगा? इस तरह से यदि आपने काम किया जो मैं आपको बता रहा हूं, तो ध्यान रखिएगा 2021 कुछ ना कुछ आपको देकर जाएगा। अब देखिए कोई लिखता है सर व्हाट्सएप कर दीजिए, सर के पास इतना समय है क्या? एक तो मैं लिखता हूं बोर्ड पर, फिर व्हाट्सएप कर दीजिए। देखो ये जो इजी रास्ते वाले बच्चे होते हैं ना, इजी रास्ते वाले कि ऐसे हो जाएगा सर, उनके लिए पास करना मुश्किल है। आपको खराब लगेगा, बुरा लगेगा, लेकिन मैं सही बोल रहा हूं। अरे भाई पहले अपने को तराशना पड़ता है, मेहनत करना पड़ता है। जब कोई पानी में डूबता है तो सेल्फ एफर्ट लगाता है, बचने का प्रयास करता है, फिर आकर कोई बचाता है उसे।
तो आपके लिए मैंने पहले बता दिया था कि भाई सारे बच्चे इस किताब को ले लें, इसमें दस साल का पेपर दिया हुआ है तो आप ले लो जाकर दुकान से। और इसके बाद जो अलग से क्वेश्चंस आएँगे वो तो मैं बता ही रहा हूँ आपको। जो सवाल आ गए हैं उसमें दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है, और जो सवाल नए होंगे वो मैंने लिखा ही। अब ये दस सवाल ऐसे हैं जो आए नहीं हैं, ये मेरा काम है। बाकी तो काम अपने से कर सकते हो ना भाई, काम करो काम, आराम मत करो, ठीक है। हाँ, ये बाइलिंगुअल है Indrajit, it is bilingual, both languages, Hindi and English, दोनों में लिखा गया है, ध्यान देना। तो आइए अब हम टॉपिक शुरू करते हैं। देखो, कभी-कभी बच्चों को डांटना पड़ता है, और डांटना जो है ना वो सही होता है। यदि आपने महाभारत देखा होगा तो महाभारत में भगवान कृष्ण ने कई बार अर्जुन को डांटा है, कई बार डांटा है। लेकिन मैं भगवान कृष्ण नहीं हूँ, मैं एक साधारण व्यक्ति हूँ, लेकिन मैं भगवान कृष्ण से अवश्य आदर्श लेता हूँ, शिक्षा लेता हूँ। अर्जुन को कई बार फटकार लगाते हैं, डांटते हैं, और उनका डांट का उद्देश्य यही होता है कि अर्जुन तुम केवल काम करो, केवल तुम कार्य करो, इस युद्ध का परिणाम क्या होगा मुझ पर छोड़ दो। तुम क्यों सोच रहे हो कि तुमने मार दिया उनको? तुमने किसी को नहीं मारा, तुम तो केवल काम कर रहे हो, वर्क। मारना या मर जाना ये परिणाम होता है। इसलिए Komal Sharma, work, work and work, because it is worship. यही पूजा है, यही इबादत है, यही आराधना है। ध्यान दीजिएगा। तो आइए टॉपिक लेते हैं, बंगाल विजय। बंगाल विजय, बंगाल विजय।
इसमें सबसे पहला पलासी का युद्ध, पलासी का युद्ध, the war of Plassey, यही हम लोग का टॉपिक होगा। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस टॉपिक को कई भागों में हम बांट देंगे, इस टॉपिक को कई भागों में बांटेंगे ताकि हम जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी आवश्यक बिंदु हैं, उन पर हमारा ध्यान जा सके और तभी जाकर के हम इस टॉपिक का बेहतर समझ विकसित कर सकते हैं। अन्यथा ये जितने सवाल हमने दिए हैं वे सारे सवाल आप तब कर पाओगे जब इस टॉपिक को छोटे-छोटे बिंदुओं में बांट करके अध्ययन करो, तब जाकर के उन सवालों को आप कर सकते हो। क्योंकि आप देखोगे कि प्रत्येक बिंदु से कोई न कोई सवाल बना है जो हमने दिया है, प्रत्येक बिंदु से बना है, और इसलिए हमारे अध्ययन में प्रत्येक बिंदु का एक बहुत महत्वपूर्ण महत्व हो जाता है, उनका खास इंपॉर्टेंस हो जाता है। Let us begin. अब हम देखते हैं, इसमें सबसे पहला पॉइंट हम बताएँगे कि जो पलासी का वॉर लड़ा गया, जो पलासी का युद्ध हुआ, वह कब हुआ। बेसिक चीजें हैं, बेसिक, वह कब हुआ। दूसरा, किसके बीच हुआ, किसके बीच हुआ। तीसरा, कहां हुआ, कहां हुआ। और चौथा, उसके पीछे क्या उद्देश्य था, उसके पीछे क्या उद्देश्य था, उसके पीछे क्या उद्देश्य था। अच्छा, अब उद्देश्य में दो सवाल, उद्देश्य में दो सवाल आ गए। पहला सवाल, बंगाल ही क्यों, बंगाल ही क्यों, बंगाल ही क्यों?
भारत के अन्य क्षेत्र क्यों नहीं? अन्य क्षेत्र क्यों नहीं? भारत के अन्य क्षेत्र क्यों नहीं? बंगाल ही क्यों? भारत के अन्य क्षेत्र क्यों नहीं? इसके बाद हम लोग इतना कर लेंगे, तब हम लेंगे अगला। पलासी के युद्ध से पहले, पलासी के युद्ध से पहले पहले बंगाल की राजनीतिक राजनीतिक, प्रशासनिक, सैन्य, आर्थिक, सांस्कृतिक स्थिति स्थिति, ठीक है। और इसके बाद भी हम लोग के पास कई बिंदु है, but I don't have a space, मेरे पास जगह नहीं। इतना पॉइंट्स के बावजूद we have some points to discuss. इसके बाद भी कुछ हमारे पास अभी कई पॉइंट्स हैं, चार पांच पॉइंट्स हैं, चार पांच बिंदु है, लेकिन बोर्ड हमारे पास छोटा है, स्पेस छोटा है। तो let us do first, पहले इसे हम कर लेते हैं, और जब इतना कर लेंगे तो इसके बाद जो शेष बिंदु बचा है हम उसको लिख देंगे और उसके बारे में हम लोग चर्चा कर देंगे और पूरा नोट्स ऐसे बनता जाएगा। तो बच्चों आप लोग एक काम करना, आप लोग जितना बिंदु हमने इस पर लिखे हैं उन सबको पॉइंट बना लो, नंबरिंग कर दो, नंबरिंग नंबर एक, नंबर एक में चार, एक दो तीन चार। इसके बाद नंबर दो, नंबर दो में ये पूरा, इसके बाद फिर हम लिखेंगे नंबर तीन, ऐसे, ताकि जब ये टॉपिक खत्म हो जाए तो आपसे पूछा जाए कि ये बताओ जो पलासी का वार हुआ, उसमें कौन कौन सी घटनाएँ महत्वपूर्ण है? तो सीधे अंगुली पर कहोगे, अंगुली पर, फिंगर्स पर कहोगे, इसमें दस महत्वपूर्ण है, दस, टेन। और गिनती कर दोगे, देखो भाई, ये हुआ ये हुआ ये हुआ ये हुआ, ये दस। यानी चलता फिरता चलता फिरता, जहाँ जाओगे, वो दसों बिंदु तुम्हारे दिमाग में बना रहेगा। और जिस बिंदु से प्रश्न आएगा, उसमें से वो बिंदु निकालोगे, आंसर तैयार हो। ध्यान देना। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ से कहानी को शुरू करते हैं। और इस कहानी में मेरे साथ आप भी सहयोग देंगे। जहाँ आप गलती बोलेंगे, वहाँ मैं बताऊँगा, क्योंकि मैं अकेले नहीं बताने वाला हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप मेरा सारथी बनिए, आप भगवान कृष्ण बन जाइए, हम आपका अर्जुन बन जाएँगे, आपके पीछे पीछे चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट टेलिंग मी। सबसे पहला प्रश्न, पलासी का युद्ध कब हुआ? बताइए, पलासी का युद्ध कब हुआ? अंश गर्ग ने बताया, इंद्रजीत ने बताया, मुनमुन, नीतीश, प्रियंका, कोमल, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कोमल 22 नहीं है, 23 जून है, सुधार लेना। Komal, this is twenty third June, 22 जून नहीं 23 जून, ध्यान रखना। चलिए उत्तर मिल गया इसका, 23 जून 1757, यानी पहला बिंदु हम लोग का हो गया। अब आइए अगला, किसके बीच हुआ? बोलिए, किसके बीच हुआ? विद्या, विद्या किसके बीच हुआ? विद्या आपने आंसर नहीं लिखा, आपने आंसर नहीं लिखा विद्या। सिराज और ब्रिटिश कंपनी के बीच। वेरी फाइन अंश, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। जुबैर साहब ने कहा सिराज और लॉर्ड क्लाइव के बीच, बहुत बढ़िया। बाजुरा ईसीईआईसी और सिराज के पास, बहुत बढ़िया, ठीक है। विद्या आपका आंसर अभी नहीं आ रहा है, केवल आप प्रश्न कर रही हैं। राइट योर आंसर, किसके बीच हुआ? राइट डाउन फास्ट। क्लाइव और सिराज के बीच, ठीक है। Pushpa Rani, you should also write. Pushpa Rani लिखो, पूजा आप भी लिखिए। जितने बच्चे इस समय ऑनलाइन जुड़े हैं वो सारे इस प्रश्न को लिखेंगे। रीवा यादव, ठीक है, लिखो जल्दी, ठीक है।
देखो, मैं यहाँ से सबको देखता हूँ, ठीक है, भले आपका चेहरा नहीं दिखता है लेकिन मेरे पास सबका रिकॉर्डिंग है, कौन क्या कर रहा है। अभी हाँ, पुष्पा ने अभी आंसर लिखा, ठीक है। अभी रीभा जो है, विद्या ने अभी लिखा, ठीक है। अभी री-, रीभा जो है उसने एक मिनट के लिए लेफ्ट किया था, फिर ज्वाइन किया, इसका मतलब वो अभी चाय पीने चली गई थी, ठीक है, <laughs> नाश्ता करने। ऐसा गलती नहीं रीबा, जब पढ़ो दो घंटा पढ़ो, बाद में चाय नाश्ता करना, ठीक है। <laughs> ठीक है, चलिए। तो किसके बीच हुआ? सिराज जो बंगाल में नवाब है, जो बंगाल में नवाब है, ठीक है। रिबा ने लिखा है सर नेटवर्क का इशू था, नेटवर्क का इशू था, don't tell a lie, don't tell a lie, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। किसके बीच? बंगाल का नवाब है सिराजुद्दौला और ब्रिटिश कंपनी का सेनापति जो है लॉर्ड क्लाइव के बीच हुआ ये वॉर, पलासी का वॉर। अब तीसरा सवाल है कहाँ पर, जगह क्या है? पलासी बंगाल में है। ये जगह जो है पलासी है, कहाँ पर है? बंगाल में है। इसको मैं लिखता हूँ, जरा समझो ध्यान से। देखो बच्चों, आप देखोगे कि बंगाल में गंगा मैया को, बंगाल में गंगा मैया को हम भागीरथी कहते हैं, भागीरथी कहते हैं, भागीरथी। बंगाल में गंगा मैया को हम क्या कहते हैं? भागीरथी, क्योंकि ये राजा थे, ये भगवान राम के पूर्वज थे, आप कहानी आपको याद होगा। और इनके तपस्या से खुश होकर के गंगा मैया जो है वह स्वर्ग से धरती पर अवतरित होती। तो भागीरथी कहाँ पर? बंगाल में है। और भागीरथी के किनारे बसा है पलासी। भागीरथी के किनारे क्या बसा है? पलासी बचा है, बसा हुआ है भागीरथी के किनारे।
जो पलासी शब्द है बच्चों, जो पलासी शब्द है वह पलाश से बना हुआ है। जो पलासी शब्द है वह पलाश से बना है। Palash, P A L A S H, पलाश से बना है। पलासी किससे बना है? पलाश से बना है। ये पलाश क्या होता है? पलाश जो है it is a red beautiful flower, beautiful flower. यह पलाश जो है वह एक लाल रंग का सुंदर फूल होता है। पलाश का फूल होता है लाल रंग का, रेड कलर का। ध्यान देना, जो पलाश है ना, ये फूल का नाम है जिसका रंग रेड होता है। और ध्यान रखना, जब हम लोग होली मनाते हैं, जब हम लोग होली का पर्व मनाते हैं, फेस्टिवल मनाते हैं, तो उस होली में हम लोग गुलाल का प्रयोग करते हैं। उस होली में हम लोग गुलाल का प्रयोग करते हैं। उस होली में हम लोग गुलाल का प्रयोग करते हैं। और गुलाल का निर्माण किससे होता है? पलाश से होता है। ध्यान रखना, जो गुलाल हम लोग बनाते हैं, प्राकृतिक गुलाल, मैं केमिकल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं रासायनिक गुलाल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं प्राकृतिक गुलाल की बात कर रहा हूं, नेचुरल। तो गुलाल जो बनता है नेचुरल, वह पलाश के फूल से बनता है, जिसका कलर जो है रेड होता है। और जो पलासी बना है वह पलाश से ही बना है। यानी इस क्षेत्र में उस समय पलाश के काफी पौधे थे, पलाश के काफी फूल थे। And that is why this place came to be known as Palashi, और इसलिए इसका नाम पड़ गया पलासी। ध्यान रखना, ठीक है। अब कहेंगे आप हमसे कि सर ये बताओ कि आप ये कहां से पढ़े हैं। इसका मैं स्रोत बताता हूं, ये जानकारी कहां से मिलेगी। ये जानकारी मिलेगी NCERT, NCERT, new NCERT, new, पुरानी नहीं, new, class eighth, class eighth, जो अभी न्यू एनसीईआरटी है क्लास एर्थ का, उसमें देखोगे कि ऐसे बना करके एक बॉक्स बना करके इस, इसके बारे में बताया गया है। एक बॉक्स बना करके पलासी शब्द कैसे बना इसको बनाया गया है। मेरे पास सारे किताब हैं, आपको हम बीच बीच में दिखाया करेंगे कहां से मिला है, ठीक है। चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं। यानी कि कहां, ये हम लोग का क्लियर हो गया। यानी कि हम लोग तीन प्रश्नों का उत्तर हम लोगों ने खोज लिया। पहला कब, व्हेन, दूसरा बाय हुम, किसके बीच हुआ, एंड तीसरा वेयर, कहां हुआ पलासी। अब चौथा प्रश्न है इट्स ऑब्जेक्टिव, इसका उद्देश्य क्या है, इसका गोल क्या है, इसका मिशन क्या है, चाहत क्या है, डिजायर क्या है, क्या चाहते हैं। इसको हमने दो भागों में बांट दिया, लेकिन दो भागों में बांटा तो है, लेकिन इन दोनों के बारे में बताने से पहले हमें इस प्रश्न का उत्तर देना पड़ेगा। यानी हम पहले एक जनरल उत्तर बताएंगे कि इनका उद्देश्य क्या है, ये मैं जनरल बताऊंगा। एक मैं जनरल उत्तर बताऊंगा कि ब्रिटिश कंपनी का बंगाल विजय के पीछे क्या उद्देश्य था, और इसके बाद इस प्रश्न का उत्तर दूंगा कि बंगाल में क्यों, उसके बाद हम देंगे पहले जनरल और फिर ये। तो देखिए हम लिखते हैं उद्देश्य। उद्देश्य क्या है भाई? इनका उद्देश्य है नंबर वन, इनका पहला उद्देश्य है बच्चों, इनका पहला उद्देश्य है व्यापार पर एकाधिकार करना, व्यापार पर एकाधिकार करना। पहला, व्यापार पर एकाधिकार करना पहला उद्देश्य हो गया। दूसरा, कच्चा माल पर, कच्चा माल पर अधिकार करना, कच्चा माल पर अधिकार करना, कच्चा माल पर अधिकार करना, दो उद्देश्य हो गए। तीसरा, राजस्व पर एकाधिकार करना, राजस्व पर अधिकार करना, पर अधिकार करना।
पर अधिकार करना, राजस्व पर अधिकार करना, यानी तीन इनका सबसे अहम उद्देश्य है। इनका तीन सबसे खास उद्देश्य है, परीक्षा में भी आप यही लिखेंगे। पहला क्या है? वन, व्यापार पर एकाधिकार करना, मोनोपोली करना। नंबर टू, कच्चा माल पर अधिकार करना। नंबर थ्री, रेवेन्यू पर अधिकार करना, रेवेन्यू राजस्व पर अधिकार करना। ये तीन इनका उद्देश्य है। बिल्कुल विद्या बिल्कुल सही उद्देश्य है, ध्यान देना। अब देखो विद्या, तुम्हारे प्रश्न का उत्तर मैं बताऊंगा, पहले सुन लो कहानी, बहुत ही कहानी सीरियस कहानी मैं बताने जा रहा हूं। थोड़ा भी भटकाव होगा तो कहानी टूट जाएगी और फिर समझ में नहीं आएगा। क्योंकि अभी बिगनिंग है, शुरुआत है, तो अभी से कहानी को आप समझ सकते हो, लेकिन दो चार पॉइंट मिस हो गया तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए बी अटेंटिव, बी अटेंटिव। तीन हो गया। अब सवाल यह है कि तीनों कब मिलेगा? ये तीनों जो अधिकार है, ये तीनों हमारा जो उद्देश्य है, ये मिलेगा। जल्दी से बताओ आप, ये कैसे मिलेगा? ये तीनों उद्देश्य कैसे मिलेगा? ये तीनों उद्देश्य हमें कैसे मिलेगा? Write down fast. हाँ, जब हम बंगाल को जीतेंगे, ज्योति ने कहा बंगाल विजय करेंगे, राजनीति पर एकाधिकार। रीभा ने कहा शासक पर नियंत्रण करना, वेरी गुड। पल्लवी ने कहा बंगाल विजय, ध्यान देना। अब देखो, अब मेरी बातों को सुनिए, आपका बात भी सही है, गलत नहीं। इन तीनों उद्देश्य को, इन तीनों उद्देश्य को हम दो तरह से प्राप्त कर सकते हैं। हम तीनों उद्देश्य को दो तरह से प्राप्त कर सकते हैं। आप, आपने एक बताया था, हमने दो कहा। इन तीनों को हम दो तरह से प्राप्त कर सकते हैं। वन, या तो बंगाल का नवाब हमारा प्रभाव में आ जाए, हमारा प्रभाव में आ जाए, आ जाए, नहीं तो नहीं तो उसे बदल दिया जाए, उसे बदल दिया जाए, उसे बदल दिया जाए तथा एक कठपुतली एक कठपुतली नवाब नवाब को बंगाल में बैठाया जाए बैठाया जाए। देखिए, जो आपने कहा उसी बात को मैं भी कह रहा हूँ, लेकिन कहने का थोड़ा सा तरीका हमारा अलग हो गया, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा एनालिटिकल हो गया। ध्यान देना। बच्चों, जो आपने आंसर दिया है that is right वह सारा उत्तर सही है। लेकिन परीक्षा में हमें क्या करना है? नंबर लेना है। और नंबर के लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा दिखाना होगा। नंबर के लिए हमें कुछ क्या करना होगा? एक्स्ट्रा दिखाना होगा। और एक्स्ट्रा दिखाने के लिए ही हमने उसी बात को जो आपने कहा है, थोड़ा अलग तरह से रखने का प्रयास किया है। इसमें क्या है? एनालिसिस है। इसमें विश्लेषण है। देखो, हमने क्या लिखा कि इन तीनों उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए हमारे पास दो रास्ते हैं। हमारे पास दो रास्ते हैं। वन, या तो बंगाल का नवाब हमारा प्रभाव में आ जाए, यानी हमारी बातों को सुन ले, यानी हमारे अनुकूल हो जाए, यानी जो हम चाहते हैं वह उसे मान ले, या तो सिराज वही करे जो हम चाहते हैं, वही सुने जो हम चाहते हैं, वही बोले जो हम चाहते हैं, तब भी काम हो जाएगा। और यदि सिराज हमारी बातों को नहीं सुनेगा तो दूसरा रास्ता भी खुला हुआ है। यदि सिराज हमारी बातों को नहीं सुनना चाहेगा तो हम विवश हैं, क्योंकि हम साम्राज्यवादी हमें किसी कीमत पर इन तीनों उद्देश्य को प्राप्त करना है। हम चाहते हैं कि कोई बिना रक्त के काम हो जाए, खून खराबा ना हो, ऐसे काम हो जाए। लेकिन सिराज हमारी बातों को नहीं सुनेगा तो हम क्या करेंगे? हम सिराज को ही बदल देंगे, हम सिराज को ही बदल देंगे और बंगाल के गद्दी पर एक ऐसा सिराज आएगा, एक ऐसा सिराज आएगा जो हमारा क्या होगा, पालतू होगा, डोमेस्टिक होगा, टेम होगा, पालतू होगा। हम वही बोलेंगे जो बोलेगा, हम वही कहेंगे जो कहेगा, ठीक है। और इसलिए पलासी का वार हमें लड़ना पड़ा, और इसलिए हमने पलासी को लड़ा, और इसलिए हमने बक्सर को लड़ा, हमने कई वार को किया, क्योंकि हम तीनों उद्देश्य को प्राप्त करना चाहते। तो ये बात आपको समझ में आ गई, ये बात आपको समझ में आ गई एक बार कि कंपनी का उद्देश्य क्या था। रिपीट करते हैं, कंपनी का क्या उद्देश्य था और इन तीनों उद्देश्य को कंपनी कैसे प्राप्त करना चाहती थी। वन, या तो राजा हमारे अनुकूल हो जाए। टू, या तो राजा को बदल देंगे, या तो राजा को बदल देंगे। अब यहां दो सवाल आ गए प्रियंका, यहां दो सवाल आ गए। ये तो ठीक है, पहला जो पॉइंट है कि या तो राजा हमारे प्रभाव में आ जाए, इसमें कोई पॉइंट नहीं है, क्लियर है। लेकिन यदि राजा हमारे अनुकूल नहीं बनता है तो राजा को बदल देंगे। तो अगला सवाल है कि राजा को कैसे बदलोगे? अगला सवाल है कि राजा को कैसे बदलोगे? तो कंपनी कहती है दो तरीका यहां भी है, राजा को बदलने का दो तरीका यहां भी है, सिराज को बदलने का दो तरीका यहां भी है, मीर कासिम को बदलने का दो तरीका यहां भी है। जरा आप बताओ क्या क्या तरीका। युद्ध, जुबेर ने कहा वॉर, वेरी फाइन जुबेर। दूसरा बताओ जुबेर, दूसरा, दूसरा conspiracy Priyanka, nice nice very nice, बहुत सुंदर बहुत सुंदर, आउटस्टैंडिंग, बहुत सुंदर, कमाल है, बहुत सुंदर, कमाल है। राजा नहीं सुना तो हम राजा को बदल देंगे।
कंस्पिरेसी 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 षड्यंत्र करेंगे। नंबर टू, ये सफल नहीं हुआ डब्ल्यू ए आर वॉर करेंगे। पहला सफल नहीं तो दूसरा सफल हो जाएगा। पहले हम वॉर नहीं करेंगे, ये हमारा पहला ऑप्शन होगा, ये हमारा पहला ऑप्शन होगा, कंस्पिरेसी होगा। जब देखेंगे इसमें सफलता नहीं मिला तो फिर हमारे पास ये विकल्प खुला है वॉर, ये विकल्प खुला है वॉर। आप देखोगे बच्चों कि जैसे जैसे पढ़ोगे, भारत में ब्रिटिश कंपनी ने जितने वॉर किए, उन वारों के पहले ब्रिटिश कंपनी ने क्या किया था? कंस्पिरेसी किया था। पहले वार कभी नहीं किया, पहले किया षड्यंत्र, जब सफलता नहीं मिली तो फिर किया वार। यहां तक कहानी स्पष्ट हो गया। अब मैं अगला लेता हूं। मेरा अगला सवाल है, मेरा अगला सवाल है बच्चों कि आपका उद्देश्य तो मुझे समझ में आता है, अच्छी बात है कि भाई आप चाहते हो, आप चाहते हो कि भारत से हमें व्यापार पर एक अधिकार हो जाए, अच्छी बात है, आपका मानना है। दूसरी बात, नंबर वन, दूसरा जो है आपका जो उद्देश्य है कि आप कच्चा माल को प्राप्त करना चाहते हैं, कच्चा माल भी चाहते हैं। जो तीसरा उद्देश्य है, हिंदुस्तान से आप रेवेन्यू चाहते हैं, यानी राजस्व चाहते हैं, राजस्व। तो यहां प्रश्न यह है कि जब तीनों चाहते हैं आप, तो भैया ये बताओ, ये इंडिया हो गया, यहां पर बंगाल है, this is Bengal, this is Awadh, this is Nizam Hyderabad, this is Karnataka, this is Mysore, this is Maratha.
तो सवाल यह है कि आप चाहते हैं ट्रेड, आप चाहते हैं कि you should have what monopoly over the trade, व्यापार पर मोनोपोली हो, एकाधिकार हो। You want raw material, कच्चा माल चाहते हो। You want revenue, तीन चीज चाहते हो। तो मेरा सवाल है, मेरा नहीं, इतिहासकारों का सवाल है कि जब तीन चीज चाहते हो तो तीनों चीज तो इधर ही मिल जाएगा। तीनों चीज आपको दक्षिण भारत में भी मिल सकता है। You can get all three things in South India also. समझो बात को, बहुत एनालिटिकल है यहां पर। आपका उद्देश्य तीन है और आपके सामने सवाल यह है कि ये तीनों चीज को आप बंगाल को छोड़कर, बंगाल को छोड़कर हिंदुस्तान के अन्य क्षेत्रों में भी प्राप्त कर सकते हैं। आप यहां पर मद्रास में हैं, फोर्ट सेंट जॉर्ज आपका यहां पर है, आप यहां पर बॉम्बे में हैं, तो आप जो है बंगाल को छोड़ करके हिंदुस्तान के अन्य क्षेत्रों में क्यों नहीं जाना चाहते हैं भाई? आप सिराज के पीछे क्यों पड़े हुए हैं? प्रियंका, बहुत बढ़िया सवाल है, समझो बात को। आप बंगाल के पीछे क्यों पड़े हुए हैं भैया? आप मैसूर क्यों नहीं जाते हैं? आप कर्नाटक में क्यों नहीं जाते हैं? आप कृष्णा नदी के किनारे, आप कृष्णा नदी किनारे हैदराबाद में क्यों नहीं जाते? आप महाराष्ट्र में क्यों नहीं जाते हैं? कच कप, वहां से कपास मिलेगा। महाराष्ट्र में आप क्यों नहीं जाते हैं? वहां से कपास मिलेगा आपको। तो आप सिराज के पीछे पड़े हुए हैं, जिस तरह से मोदी जी के पीछे राहुल गांधी जी पड़े हुए हैं इस समय। <laughs> कल मैं न्यूज सुन रहा था, कल न्यूज सुन रहा था तो उसमें जो है इंडिया टीवी वाले बोल रहे थे, रजत शर्मा बोल रहे थे, रजत शर्मा बोल रहे थे कि राहुल गांधी बिहार में चुनाव प्रचार गए करने गए हैं और बिहार के स्थानीय मुद्दों की बात को छोड़ करके वो जीएसटी आईएसटी की बात कर रहे हैं। अरे भाई, वहां पर स्थानीय मुद्दा उसके बारे में बात करो, तो मोदी जी के पीछे पड़े हुए हैं। इससे क्या होगा कि राजद को नुकसान होगा, क्योंकि चुनाव प्रचार करने बिहार में जा रहे हो तो वहां गरीबी है, वहां पिछड़ेपन है, वहां पर असमानता है, वहां पर क्राइम है, रोजगार नहीं, उसके बारे में बात करिए।
समझ गए? तो समझिए बात को। तो यहाँ प्रश्न यही है कि भैया हिंदुस्तान इतना बड़ा देश है, हिमालय से लेकर कन्याकुमारी तक फैला हुआ है और हर जगह नदियाँ भी हैं। दक्षिण में नदी देखोगे गोदावरी भी है, गोदावरी के पास धान की खेती बहुत अच्छा होती है। आप पढ़े होंगे प्राचीन भारत कि प्राचीन भारत में जो सातवाहन शासक थे, सातवाहन शासक थे, सातवाहन शासक थे दक्षिण भारत में, तो प्राचीन भारत में सातवाहन वंश का उदय कहाँ हुआ था? गोदावरी के किनारे हुआ था, क्योंकि गोदावरी के क्षेत्र में धान की फ़सल अच्छा होता है। ठीक है, आप आ गए होते कर्नाटक में, यहाँ तुंगभद्रा नदी है, तुंगभद्रा है, तुंगभद्रा भी उपजाऊ नदी, वहाँ भी ज़मीन उपजाऊ है। तो भैया मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि पूरे हिंदुस्तान को छोड़ करके तलवार ले करके अकबर की तरह आप सिराज के पीछे क्यों भाग रहे हैं? जैसे मध्यकाल में अकबर राणा प्रताप के पीछे भाग रहा था, किसी तरह मेवाड़ पर कब्जा कर लेना है, तो आप जो है बंगाल के पीछे क्यों पड़ना चाहते हैं? बच्चों, यदि आपने नहीं समझा होगा तो ये आपका भूल है। दो क्वेश्चन कल हमने दिया था जिसका उत्तर यही है। बताइए कौन कौन सा क्वेश्चन था, जल्दी बोलिए। जो बार बार मैं सवाल आपके सामने रख रहा हूँ उसका उत्तर जो है यही है। बोलिए जल्दी। कल सवाल हमने दो किया था, उनका उत्तर यही है, बोलिए जल्दी। नेपोलियन वाला बिल्कुल सही रिबा ने कहा, नेपोलियन वाला भी है, बूसी वाला भी है और क्लाइव की चाबी वाला भी है। बिल्कुल सही पवन, बिल्कुल सही, पकड़ लिया। ठीक है, तो ध्यान रखना। यानी हम लोग बात करेंगे कि बंगाल ही क्यों, बंगाल ही क्यों, बंगाल ही क्यों, भारत के कोई अन्य क्षेत्र, अन्य क्षेत्र क्यों नहीं? अन्य क्षेत्र क्यों नहीं? क्यों नहीं? यही सवाल है। कल हमने तीन क्वेश्चन दिया था आपको, याद होगा, और तीनों प्रश्न का उत्तर यही है। कल का तीन प्रश्न और आज का एक प्रश्न और भी हमने बताया है कि बंगाल के धन से, बंगाल के धन ने ब्रिटिश कंपनी के लिए दक्कन और उत्तरी भारत का दरवाज़ा खोल दिया। उसका उत्तर भी यही है, ध्यान दीजिएगा। यानी चार पाँच क्वेश्चन हमें यहाँ से मिल रहा है। एक सोचो, एक बिंदु से हमें पाँच छह प्रश्नों का उत्तर मिल रहा है, केवल एक बिंदु से, सोचो। और सब में आंसर वही लिखना है, सब में आंसर वही लिखना है। यानी सवाल है why why Bengal only only why not why not the other regions of India the other regions of India regions of India सवाल इंद्रजीत यही है why why Bengal only why not the other regions of India Bengal ही क्यों? भारत के अन्य क्षेत्र क्यों नहीं? बिल्कुल आप लोग सही बोल रहे हो, उत्तर आप लोग लिखना शुरू कर दिए हो, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, ठीक है, अच्छी बात है। तो आइए यहाँ से इस टॉपिक पर, इस बिंदु पर हम लोग विचार करते हैं, और ये विचार जो होगा पॉइंट वाइज होगा, point wise, one two three four five ऐसे होगा। अब देखिए, कल के क्लास में हमने कहा था, क्या कहा था याद होगा आपको? कल के क्लास में हमने बताया था आपको, ठीक है, बताया था। ये पौंडीचेरी है, मद्रास के नीचे है पौंडीचेरी, मद्रास के नीचे क्या है? पौंडीचेरी है। स्मिथ कहता है, स्मिथ कहता है कि न तो सिकंदर और न तो नेपोलियन, न तो सिकंदर और न ही नेपोलियन, भारत में साम्राज्य बना सकते थे। यदि वे, आप देखिए बोर्ड पर, पौंडीचेरी को पौंडीचेरी को मोर्चा बनाकर चलते और उस शक्ति से टकराते जिसका बंगाल के धन पर और बंगाल के नीचे समुद्र है ना, और बंगाल के समुद्र पर जिसका अधिकार था। ये इसका उत्तर भी यही जो मैं बोलने जा रहा हूँ। दूसरा, डुप्ले और क्लाइव दोनों योग्य थे, दोनों अपने अपने देश के खातिर हिंदुस्तान में साम्राज्य स्थापित करना चाहते थे। एक फेल हो गया क्योंकि हिंदुस्तान का चाबी दक्षिण में खोजा, एक पास हो गया क्योंकि वह चाबी बंगाल में खोजा। दोनों का उत्तर यही है जो मैं बोलने जा रहा हूँ। तो आइए अब हम पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है। इसमें पहला पॉइंट है बच्चों आर्थिक। आर्थिक लेते हैं, आर्थिक, इकोनॉमिक, आर्थिक, आर्थिक, इकोनॉमिक। देखिए वन, आर्थिक में पहला, आर्थिक में पहला बंगाल उर्वर, बंगाल उर्वर क्षेत्र, बंगाल एक उर्वर क्षेत्र है, फर्टाइल एरिया है, फर्टाइल है, उर्वर है। अतः राजस्व प्राप्त हो सकता है, अतः राजस्व प्राप्त हो सकता है। यह पहला पॉइंट हुआ आर्थिक में। बंगाल क्या है? फर्टाइल एरिया है, नदियों से सिंचित है, नदियों से सिंचित है। रिजल्ट क्या होगा? बंगाल का किसान हमें क्या देगा? रेवेन्यू देगा। एग्जाम्पल लगा देते हैं, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या है बच्चों? Permanent, permanent settlement, permanent settlement.
एग्जाम्पल क्या है? परमानेंट सेटलमेंट, अस्थाई बंदोबस्त। अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त। सोचो, आपको याद होगा, अभी पढ़े नहीं है कि परमानेंट सेटलमेंट में, परमानेंट सेटलमेंट में 89% भाग कुल रेवेन्यू का, कुल रेवेन्यू का 89% भाग सरकार लेती थी और 11% केवल जमींदारों को देती थी। सोचिए, सोचिए, आपको पता होना चाहिए, क्या राजस्थान इतना दे सकता है? राजस्थान इतना रेवेन्यू दे सकता है? कहां से देगा? जो डेजर्ट एरिया है, मरुस्थल है, वो कहां से देगा भैया? गंगा यमुना का दोआब दे सकता है, गंगा यमुना का दोआब ही दे सकता है इतना रेवेन्यू। ये कर्नाटक के बस में नहीं है, ये राजस्थान के बस में नहीं है। तो पहला पॉइंट क्लियर हो गया। पहला पॉइंट क्या है? बंगाल जो है वह रेवेन्यू का ठीक है बच्चों, हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि चूंकि बंगाल जो है, मेरी आवाज आ रही है आप तक? आवाज आ रही है बच्चों? आवाज आ रही है आप तक? Okay okay Priyanka, listen me. चूंकि बंगाल एक उर्वर जमीन है, उर्वर क्षेत्र है, एकदम आराम से समझो। देखो ज्योति, अपने दिमाग पर थोड़ा प्रेशर नहीं लाना है, बिल्कुल आराम से समझो, क्योंकि मैं जो भी बोल रहा हूं उसमें कुछ भी टेक्निकल नहीं है, बहुत आसान है भाई। सोचो, ये बताओ, जाने दो, तुम्हारे घर में जमीन होगा, तुम्हारे घर में भूमि होगा तुम्हारे पिता के पास, तो ये बताओ कि जब तुम्हारा जमीन उर्वर होगा तभी तो तुम्हारे घर में फसल आएगा। भाई धान है, गेहूं है कि खेती कब होगा? जब जमीन बंजर नहीं होगा, उर्वर होगा। तो सीधी सी बात है, बंगाल का जमीन जो है काफी उर्वर जमीन था, और जिसके वजह से ब्रिटिश कंपनी को पता था कि बंगाल से हमें काफी रेवेन्यू आ सकता है।
और जब रेवेन्यू आएगा, सोचो, जब बंगाल से हमें रेवेन्यू आएगा, उससे हम क्या करेंगे? उस रेवेन्यू से हम क्या करेंगे? नंबर वन, सामान खरीदेंगे। यहाँ से सामान खरीदेंगे, यहाँ से सामान खरीदेंगे। वन। नंबर टू, सेना पर खर्च कर सकते हैं, सेना पर खर्च कर सकते हैं। नंबर थ्री, प्रशासन पर खर्च कर सकते हैं, प्रशासन पर खर्च कर सकते हैं। नंबर फोर, भारत में क्षेत्र का विस्तार कर सकते हैं, भारत में क्षेत्र का विस्तार कर सकते हैं। यानी रेवेन्यू जो है इतना इंपॉर्टेंट होगा हमारे लिए कि उसका प्रयोग हम कई क्षेत्रों में कर सकते और बंगाल हमें रेवेन्यू देगा। तो ये चीज स्पष्ट हो गया होगा कि पहला उनका उद्देश्य था कि बंगाल इसलिए जीतना चाहिए because we can get revenue, क्योंकि हम यहाँ से क्या ले लेंगे, रेवेन्यू लेंगे। ये इनका पहला उद्देश्य था बंगाल में। अब आगे बढ़ते हैं हम, अगला पॉइंट, अगला हम लेते हैं बच्चों। अगला पॉइंट है आर्थिक में, आर्थिक में अगला पॉइंट है कि बंगाल से हमें क्या मिलेगा, कच्चा माल मिलेगा। बंगाल से हमें क्या मिलेगा, कच्चा माल मिलेगा, कच्चा माल, कच्चा माल मिलेगा। बंगाल से हमें क्या मिलेगा, रॉ मटेरियल मिलेगा, रॉ मटेरियल, कच्चा माल मिलेगा। जैसे यहाँ से हमें कॉटन, सूती हो गया, सिल्क, रेशम हो गया, चीनी हो गया, नील हो गया, चाय हो गया, सोरा हो गया इत्यादि। ये सब हमें बंगाल से इजली मिल जाएगा। सोचो, कॉटन मिलेगा बंगाल से, रेशम सिल्क मिलेगा, चीनी मिलेगा, नील मिलेगा, इंडिगो, और चाय भी मिलेगा और सोरा मिलेगा। यानी बंगाल अकेले हमें इतना कच्चा माल प्रदान कर सकता है, और जिनका उपयोग हम अपने देश में जो औद्योगिक क्रांति हो रही है वहाँ पर हम इनका प्रयोग कर सकते हैं।
क्योंकि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति हो रही है और उस औद्योगिक क्रांति में हम इनका प्रयोग कर सकते हैं। हिंदुस्तान से लेंगे, इसे भेजेंगे और फिर हमारा वहाँ प्रयोग हो जाएगा। दो पॉइंट क्लियर हो गया, आर्थिक में दो हो गया। अब आर्थिक में हम तीसरा लेते हैं। तीसरा तीसरा कच्चा माल हो गया, ये कच्चा माल था। आर्थिक में तीसरा हम लेते हैं। तीसरा है व्यापार के लिए, व्यापार के लिए महत्वपूर्ण, व्यापार के लिए महत्वपूर्ण क्षेत्र, व्यापार के लिए महत्वपूर्ण क्षेत्र, व्यापार के लिए महत्वपूर्ण क्षेत्र। देखिए, बंगाल जो है वह ब्रिटिश कंपनी के लिए व्यापारिक दृष्टिकोण से भी काफी महत्वपूर्ण था। व्यापारिक दृष्टिकोण से भी इसका काफी अहमियत था। एग्जाम्पल मैं देता हूँ, ऐसे नहीं। पहला एग्जाम्पल, पूरे एशिया में, पूरे एशिया में, पूरे एशिया में जो ब्रिटिश कंपनी का व्यापार होता था, पूरे एशिया में जो ब्रिटिश कंपनी का व्यापार होता था, उसमें बंगाल का अंश, उसमें बंगाल का हिस्सा कितना था? साठ परसेंट। सोचो, उसमें बंगाल का हिस्सा जो है साठ परसेंट था, साठ परसेंट। सोचो, यानी हिंदुस्तान में एकमात्र ऐसा क्षेत्र है बंगाल। ज्योति आपने सही कहा, हिंदुस्तान में एकमात्र ऐसा क्षेत्र है बंगाल जिसका ब्रिटिश कंपनी के द्वारा किए जाने वाले पूरे एशियाई व्यापार में साठ परसेंट का हिस्सा था। यह मेरा पहला एग्जाम्पल है बच्चों। दूसरा मैं देता हूँ इसी के लिए। दूसरा एग्जाम्पल है कि दूसरा एग्जाम्पल जो है हमने लिया है, कहाँ से लिया है? जो कांग्रेस का सांसद है शशि थरूर, जो कांग्रेस का सांसद है शशि थरूर, तो शशि थरूर ने शशि थरूर ने अपनी किताब में लिखा है, उनका किताब का नाम है an era of darkness, an era of darkness, darkness the British empire, the British empire, the British empire उस किताब का नाम है। इस किताब में थरूर ने बताया है, सुनिए उस आंकड़ा को, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस किताब में थरूर साहब ने लिखा है कि 1750 के समय, लगभग 1750 के समय बंगाल से जो सूती कपड़ों का व्यापार हो रहा था, बंगाल से जो सूती वस्त्र का व्यापार हो रहा था, जो सूती वस्त्र का निर्यात हो रहा था, एक्सपोर्ट हो रहा था, निर्यात हो रहा था बंगाल से, उस निर्यात का जो कुल मूल्य था, कुल प्राइस था, कुल पैसा था, वो कितना था? 16 million, 16 million rupees, 16 million rupees. सोचिए, थरूर ने लिखा है कि 1750 के आसपास बंगाल से 16 मिलियन रुपीज आज के डेट में, उसका वैल्यू आज के डेट में 16 मिलियन रुपीज के बराबर बंगाल से सूती कपड़ों का निर्यात हो रहा था विदेशों में। सोचिए, 16 मिलियन रुपीज आज के डेट में उसका वैल्यू, उस समय छोड़ दीजिए। और थरूर ने लिखा कि 16 मिलियन रुपीज में से, 16 मिलियन रुपीज में से 5.6 मिलियन रुपीज, 5.6 मिलियन रुपीज के कपड़े कहां जाते थे? यूरोप जाते थे। सोचो, ये कहां जाते थे? यूरोप जाते थे, यूरोप। यानी कुल निर्यात कितना हुआ? 16 मिलियन रुपीज का। और 16 मिलियन रुपीज में से 5.6 मिलियन रुपीज का निर्यात केवल यूरोप में होता था, केवल यूरोप में। यानी आप सोच सकते हो कि उस समय सूती कपड़ों का एक्सपोर्ट जो था उसका मांग यूरोप में कितना था। सोचो, थरूर ने यह भी लिखा है अपने किताब में कि बंगाल से जो रेशमी कपड़ों का निर्यात हो रहा था, बंगाल से जो रेशमी कपड़ों का निर्यात हो रहा था, सिल्क का, यानी रेशमी कपड़ों का जो निर्यात हो रहा था, वह लगभग 6.5 मिलियन रुपीज़ 6.5 मिलियन रुपीज़ के बराबर हो रहा था। सोचिए 6.5 मिलियन रुपीज़ के बराबर हो रहा था। कब? 1750 में, रेशमी कपड़ों का। यानी 6.5 मिलियन रुपीज़ के बराबर बंगाल से रेशमी कपड़ों का निर्यात हो रहा था। अब तीसरा पॉइंट, थरूर ने तीसरा पॉइंट भी दिया है। पहला सूती हो गया, दूसरा रेशमी हो गया, और तीसरा वो क्या कहते हैं? थरूर ने कहा कि बंगाल से सूती और रेशमी कपड़ों का यूरोप में जो निर्यात हो रहा था, उसको देखते हुए इन दोनों कपड़ों के उत्पादन में, यानी कि यूरोपीय निर्यात को देखते हुए कि मांग बढ़ता जा रहा है, इन दोनों कपड़ों का यूरोप में मांग में लगातार वृद्धि हो रहा था। इसको देखते हुए जो बंगाल के कारीगर हैं, उन्होंने सूती और रेशमी दोनों कपड़ों के उत्पादन में वृद्धि कर दिया। उत्पादन में क्या किया? वृद्धि। और कितना परसेंट? आपको सुनकर के ताजुब होगा। तैतीस परसेंट, सोचो, तैतीस परसेंट की वृद्धि हो गई, सोचो। यानी यूरोप में सूती और रेशमी कपड़ों के मांग को देखते हुए बंगाल के कारीगरों ने अपने उत्पादन में 33 परसेंट का वृद्धि कर दिया, सोचो। तो आप सोच सकते हो कि बंगाल को किसी कीमत पर ब्रिटिश कंपनी लूज नहीं होने देती, उसको छोड़ने वाली नहीं थी, सिराज को छोड़ने वाली नहीं थी। जहाँ से इतना लाभ होगा उस क्षेत्र को कंपनी कैसे छोड़ देगी? तो ये हुआ आर्थिक, ये क्या हुआ? आर्थिक हुआ। अब आइए आर्थिक के बाद हम लेते हैं राजनीतिक लेते हैं, राजनीतिक, राजनीतिक लेते हैं।
राजनीतिक देखते हैं, राजनीतिक हो गया। यहां पर हम देखते हैं कि बंगाल में एक नवाब है, बंगाल में एक नवाब है, एक नवाब का शासन, शासन है। क्या है? एक नवाब का शासन है बंगाल में, ठीक है, एक नवाब का शासन है। और जो नवाब है वह आपसी मतभेद का शिकार है। आपसी मतभेद का क्या है? शिकार है। जो नवाब है वह आपसी मतभेद का शिकार है, यानी कि वह अपने घरेलू समस्याओं से परेशान है, घरेलू समस्याओं से परेशान है, घरेलू समस्याओं से क्या है? परेशान है, परेशान है। यानी नवाब को अपने दरबारियों से, अपने दरबारियों से पर्याप्त सहायता, सहायता प्राप्त नहीं है, प्राप्त नहीं हो रहा है, प्राप्त नहीं हो रहा है। यानी नवाब को अपने दरबारियों से पर्याप्त सहायता प्राप्त नहीं हो रहा है। ये तो हमारे लिए शुभ संकेत है। आगे बढ़ते हैं, ये राजनीति हो गया। अब हम लेते हैं प्रशासन क्या है हाल, प्रशासन कैसा है भैया, प्रशासन कैसा है और सेना कैसी है। राजनीति हो गया, प्रशासन, प्रशासन और सेना, ये दोनों क्या है? ये दोनों सामंती हैं। इन दोनों का जो स्वरूप है, इन दोनों का जो स्वरूप है वह सामंतवादी है, सामंतवादी है। इन दोनों का नेचर क्या है? सामंतवादी। क्यों भाई? क्योंकि इसमें योग्यता, इसमें योग्यता का भर्ती, प्रमोशन, ठीक है, इनमें इनका कोई योगदान नहीं।
ये सामंतवादी है क्योंकि भर्ती में पर, भर्ती में और प्रमोशन में योग्यता का कोई भी अर्थ नहीं। तो ये दोनों होता कैसे है? इन दोनों का होने का आधार है रक्त संबंध। रक्त संबंध, भाई भतीजावाद, भतीजावाद यानी हम कह सकते हैं चमचागिरी। इसको हम शुद्ध जो है भाषा में कहते हैं चमचागिरी करना, चमचागिरी करना। ध्यान देना, यानी अपने स्वामी को खुशामद करना, अपने स्वामी को बड़ाई करना कि आप महान हैं। तो ध्यान देना, भर्ती प्रमोशन में कोई योग्यता नहीं है। आप किस खानदान से बिलोंग करते हैं, यानी रक्त संबंध का आधार है, रक्त संबंध का महत्व है नंबर वन। नंबर टू, भाई भतीजावाद है नंबर टू। चाटुकारों की नियुक्ति हो रही है, चाटुकार जो है उनका नियुक्ति हो रही है। इसके अलावे जो सेना है बच्चों, इसके पास कोई प्रशिक्षण नाम का चीज नहीं, इसके पास कोई प्रशिक्षण नहीं है, नो ट्रेनिंग, कोई ट्रेनिंग नहीं है। इनका जो सैलरी है, वेतन है, वह भी निश्चित नहीं, इनका वेतन भी निश्चित नहीं है कि अक्टूबर को अक्टूबर में मिल गया तो नवंबर नवंबर में फिर मिलेगा। यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में रेगुलर जो वेतन वेतन मिलना चाहिए वो भी नहीं। यानी हम कह सकते हैं कि no regular salary of the army and they have also no training, प्रशिक्षण भी नहीं उनके पास। तीसरा, उनके हाथ में जो वेपन है, हथियार है, उनके हाथ में जो हथियार है वो क्या है? लाठी है, भाला है, तलवार है। यानी जो आधुनिक वेपन होना चाहिए राफेल, उनके पास नहीं। तो बच्चों, आप लोगों ने देख लिया कि जो प्रशासन है और जो सेना है वह विशुद्ध विशुद्ध सामंतवादी है। भर्ती हो, प्रमोशन हो, ट्रेनिंग हो, वेतन हो, अलाउंस हो, कुछ भी इनके पास नहीं। ठीक है। और सबसे बड़ी बात जिसको मैं बताना चाहता हूं, जो सबसे बड़ी बात है, कि इनके पास राष्ट्र क्या होता है, इंडिया किसका नाम है, इंडिया देश है कि भूगोल है, ये ज़मीन किसका है, हम वार किसके लिए कर रहे हैं, वार का रिज़ल्ट हमारे लिए क्या होगा। They had no sense, इनके पास कोई जानकारी नहीं थी। चाहे क्लाइव के पास लड़े, चाहे ये हेस्टिंग के पास लड़े, इनके पास राष्ट्रवाद का जो जो राष्ट्रवाद का ज्ञान होता है, राष्ट्र जो भक्ति होती है, वो इनके पास नहीं था। तो आपने देख लिया कि राजनीतिक, प्रशासनिक और सैन्य तीनों स्तर पर बंगाल जो है क्या है, एक बिल्कुल पिछड़ा हुआ समाज है, बिल्कुल पिछड़ा हुआ है। यानी आर्थिक आपने समझा, राजनीतिक आपने समझा, प्रशासनिक समझा, सैन्य समझा। अब मेरे पास केवल पाँच मिनट का समय है। अब पाँच मिनट में मैं आपको समाज के बारे में और संस्कृति के बारे में बताना चाहता हूँ, और यही इसका उत्तर होगा, यानी ये सारा पॉइंट इसका उत्तर होगा, ध्यान दीजिएगा। तो आइए हम देखते हैं कि समाज कैसा था वहाँ का, वहाँ का समाज कैसा था और वहाँ की संस्कृति कैसी थी। समझिए, समाज। बच्चों आप देखोगे कि जो बंगाल का समाज है वह वर्ण, जाति, धर्म, नस्ल, लिंग, भाषा, क्षेत्र इत्यादि आधारों पर विभाजित है। इत्यादि आधारों पर क्या है, विभाजित है। सोचो, इतना डाइवर्सिटी है इसके अंदर। समाज में वर्ण भी है, जाति, उपजाति, धर्म, नस्ल, लिंग, भाषा, क्षेत्र, पूरा समाज बिखरा हुआ है, पूरा बिखरा हुआ समाज है। पलासी में क्या हो रहा है, उसका रिज़ल्ट हमारे जीवन पर क्या पड़ेगा, किसी को चिंता नहीं।
पलासी में जो अभी हो रहा है उसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, किसी को चिंता नहीं था। कारण फिर वही बात, उनको पता नहीं था कि बंगाल मेरा है, इंडिया मेरा है, हिमालय मेरा है, कन्याकुमारी मेरा है, उनको कुछ पता नहीं था। उनको लगता था कि बस जिस घर में हम रहते हैं वो घर मेरा है, जिस घर में मैं रहता हूँ वो घर मेरा है, गाँव किसका है इसका भी चिंता नहीं था। उनके गाँव को कोई जीत लेता तब भी परेशानी नहीं है, बस अपना घर स्थिर होना चाहिए, ऐसा सोच लोगों का था और इसलिए वो हार गए। ध्यान रखना, इसलिए वो हार गए। तो आपने देखा समाज। अब हम लेते हैं संस्कृति कैसी थी, कल्चर। कल्चर, कल्चर में हम कह सकते हैं बस दो शब्द, दो शब्द कि बंगाल में जो संस्कृति का स्वरूप था वह आधुनिक नहीं था, वह मध्यकालीन था, वह मेडिवल था, मध्यकालीन था, आधुनिक नहीं था। और वहाँ के लोगों में आधुनिक विज्ञान, वहाँ के लोगों में आधुनिक विज्ञान, तकनीकी इत्यादि के बारे में, आधुनिक विज्ञान तकनीकी के बारे में ज्ञान का अभाव था। ये पहला पॉइंट है बच्चों। और दूसरा पॉइंट क्या है कल्चर में, लिख लीजिए कि समाज में राष्ट्रवादी चेतना का अभाव था। समाज में राष्ट्रवादी चेतना का अभाव था, राष्ट्रवादी चेतना का अभाव था, चेतना का अभाव था। समाज में राष्ट्रवादी चेतना का क्या था, अभाव था। इतना पॉइंट आपने लिख लिया। अब अंतिम पॉइंट बचा हुआ है जो सबसे जो जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, वो भी खास महत्वपूर्ण है, उसको भी आप नोट कर लीजिए ताकि ये पॉइंट जो है, ये टॉपिक समाप्त हो जाएगा, फिर कल से हम लोग अगला टॉपिक शुरू करेंगे। अंतिम जोड़ लीजिए इसमें, सामरिक, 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 सामरिक स्थिति, सामरिक स्थिति, सामरिक स्थिति, ध्यान देना बच्चों। सामरिक का मतलब आप जानते हैं क्या होता है? बताएँगे आप? कोई बच्चा बताएगा सामरिक का मतलब क्या होता है? जब हम कहते हैं कि बंगाल सामरिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण था, तो यहाँ पर जो शब्द सामरिक है, सुरक्षा, बहुत बढ़िया पवन, प्रियंका ने कहा सुरक्षा, बहुत बढ़िया। अजीत ने कहा स्ट्रेटजी, बिल्कुल सही। रीवा यादव ने भी सही बताया, ठीक है, बहुत सुंदर। मोहित कुमार ने भी सही कहा स्ट्रेटजी, ज्योति ने भी सही कहा सुरक्षा। ओके ओके बच्चों, now listen मी, मुझे सुनिए। देखो बच्चों, जो बंगाल है वह ब्रिटिश कंपनी के लिए खास था। उसका एक कारण यह भी था कि बंगाल की जो सामरिक कंडीशन है, जो सामरिक स्थिति है, वह बहुत महत्वपूर्ण था। आप मैप के माध्यम से समझो, मैप के माध्यम से। बस एक मिनट का समय लूँगा। देखो, ये बंगाल हो गया, देखो बंगाल हो गया। जो बंगाल है वह समुद्र के किनारे बसा हुआ है। जो बंगाल है वह समुद्र के तट पर बसा है। यहाँ समुद्र है, बंगाल जो है समुद्र के किनारे बसा हुआ है। और समुद्र के किनारे होने के कारण ब्रिटिश कंपनी को दो लाभ है। आप बताओ क्या क्या लाभ हो सकता है? Priyanka, write down. Naval power, बहुत सुंदर। एक तो नौसेना हो गया, दूसरा बताओ व्यापार, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, यही मैं जानना चाहता था। यानी बंगाल के समुद्र के किनारे होने से, अब सुन लो बस, बंगाल के, ज्योति आपने सही कहा, बस लिसन में सुन लीजिए, बंगाल के समुद्र के किनारे होने से दो फायदा। वन, ब्रिटिश नौसेना के आगमन के लिए बेहतर, ब्रिटिश नौसेना के आगमन के लिए बेहतर। अब देख सकते हो यहाँ मद्रास है, बंगाल से सेना यहाँ आ सकती है, यहाँ से यहाँ जा सकती है, और यहाँ से सेना कहाँ जा सकती है? बॉम्बे भी जा सकती है, बॉम्बे। तो पहला पॉइंट है कि ब्रिटिश नौसेना के लिए बेहतर है, और दूसरा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए बेहतर। क्योंकि आप बताओ जो विदेशी व्यापार होगा कैसे होगा? समुद्र से होगा। और जब समुद्र में तुम्हारा पोजीशन अच्छा नहीं होगा, तुम्हारा स्थिति मजबूत नहीं होगा, तो आप बताओ आप समुद्री व्यापार कैसे करो?
संक्षेप में, बस संक्षेप में हम कह सकते हैं कि ब्रिटिश कंपनी की, मेरा अंतिम पॉइंट है, मतलब कंक्लूजन है, निष्कर्ष है, निष्कर्ष है। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि बंगाल भारत में ब्रिटिश कंपनी की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा को जमीनी आधार देने के लिए अनुकूल था, जमीनी आधार देने के लिए अनुकूल था। और यह अनुकूलता, और यह अनुकूलता भारत के दूसरे क्षेत्रों में संभव नहीं था। और यह अनुकूलता भारत के दूसरे क्षेत्रों में संभव नहीं था। और यही कारण है, और यही कारण है कि क्लाइव ने, और यही कारण है कि क्लाइव ने हिंदुस्तान की चाबी, और यही कारण है हिंदुस्तान की चाबी, और यही कारण है कि क्लाइव ने हिंदुस्तान की चाबी दक्षिण में नहीं, दक्षिण में नहीं, बंगाल में खोजने का प्रयास किया। दक्षिण में नहीं, बंगाल में खोजने का प्रयास किया। And now your time is over, आपका समय समाप्त हो गया, ठीक है। और समय समाप्त होने के साथ ही आज का सेवा भी समाप्त हो गया, ठीक है बच्चों। Be happy, okay, God bless you, have a nice day.